दोस्तों, कल हमने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए माननीय मोदी जी के क्लेम्स को एक्सपोज किया। नोटबंदी के पीछे जो मोदी जी का सबसे बड़ा क्लेम था कि काउंटर फिटिंग बंद हो जाएगी, टेरर लिंक्स की फंडिंग बंद हो जाएगी, जबकि कल जो सच निकल कर सामने आया उससे ये पता चला कि मोदी जी ने उस कंपनी को, डेलारू नाम की उस कंपनी को नए नोटों की छपाई में पार्टनर बनाया हुआ है, जो दुश्मनों का साथ देती है, जिसके ऊपर आरोप हैं आतंकियों को काउंटरफिटिंग के लिए करेंसी के पेपर सप्लाई करने के, वो प्राउड पार्टनर है माननीय मोदी जी के इस नए नोटों की छपाई के अभियान में। कल फिर दोबारा कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस की प्रतिक्रिया स्वरूप देश के वित्त मंत्री माननीय अरुण जेटली जी ने ट्विटर पर देश के सामने झूठ बोलते हुए ये कहा कि आम आदमी पार्टी सोशल मीडिया पे प्रोपेगेंडा कर रही है और जिस ब्रिटिश कंपनी का वो जिक्र कर रहे हैं उसे फाइनेंस मिनिस्ट्री का कोई लेना देना नहीं है। हम जेटली साहब को बताएंगे पहले कि अपने फैक्ट्स को वो चेक किया करें, अपने जो तथ्य हैं उनको पहले जांचें कुछ भी कहने से पहले। आरबीआई की 100% ओन सब्सिडरी जो बीआरबी एनएमपीएल है, भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड, उनकी वेबसाइट पर कंपनी प्रोफाइल में साफ-साफ लिखा हुआ है कि डेलारू नाम की कंपनी इनकी पार्टनर है नोटों की छपाई में। ये साफ-साफ उसमें लिखा हुआ है, एकदम क्लियर लिखा हुआ है। यहां पे पढ़िए आप कि both the presses have installed the latest state of the art technology in bank note printing. The machinery at Mysore site has been supplied by Messrs De La Rue Gyori, now KBO Gyori. It's the same company जिसको बैन किया गया था अब से 5 साल पहले लगभग, वो कंपनी इनकी प्राउड पार्टनर है। दूसरा हम बताना चाहेंगे, बहुत सारे अखबारों में इसकी कवरेज है प्रॉपर, जिसमें यह बताया गया है कि यह कंपनी मैसूर प्रिंटिंग प्रेस के साथ एंगेज होके नोटों की छपाई में लगी हुई है। उसका तथ्य, उसका सबूत, उसका प्रमाण यहां पर है।
इकोनॉमिक टाइम्स का खंडन का भेजना पूछे।
ये आम आदमी पार्टी की कोई लिखावट नहीं है, यह अखबारों में कवरेज है, प्रिंटिंग जब शुरू हुई उसकी कवरेज है। और ये अखबार तथ्यहीन नहीं है, क्योंकि जो मुद्रण प्रेस है, जो प्रिंटिंग प्रेस है, वो खुद कह रहा है अपनी वेबसाइट पे कि इनके साथ मिलके वो प्रिंटिंग कर रहे हैं। वो बैन हुई थी, इसका भी सबूत है। ये आर्टिकल है टाइम्स ऑफ इंडिया का, जिसमें बताया गया है कि कब तब के जो मिनिस्टर एमओएस थे फाइनेंस, जिनका नाम था नमो नारायण मीना जी, उन्होंने राज्यसभा में बताया है कि इस कंपनी को बैन किया गया, क्यों बैन किया गया, और इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स का हवाला देकर उनके ऊपर जो आरोप लगे हैं उनको भी, उनके, अ, उनके समक्ष भी एक तथ्य रखा है यहाँ पे, जिसमें लिखा गया है साफ-साफ कि ये कंपनी के ऊपर आरोप थे, आइडेंटिकल नोट्स इतने ज्यादा आइडेंटिकल थे कि बैंक के कर्मचारी भी नहीं पहचान पा रहे हैं। And the line goes, goes like, intelligence report suggests counterfeit currency notes are printed in high security press in Pakistan and smuggled into India and distributed to destabilize the Indian economy.
Slow pace.
ये भी माननीय अरुण जेटली साहब को पहले पढ़ना चाहिए। तो ऐसी कंपनी जिसके ऊपर देश के दुश्मनों का साथ देने के आरोप हैं, आतंकियों को काउंटरफिट करने के लिए करेंसी पेपर्स या करेंसी पेपर्स के स्पेसिफिकेशन, स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड करने के आरोप हैं, जिन आतंकियों ने हमारी सेना के जवानों के सिर काटे उनके हाथों को मजबूत करने के आरोप हैं, ऐसी कंपनी को वो कौन सी ऐसी वजह थी कि माननीय मोदी जी को ब्लैकलिस्ट से व्हाइट लिस्ट करके अपना प्रिंटिंग पार्टनर बनाना पड़ा। तो फिर बात आती है कि अप्रैल के महीने में पनामा लीक्स में भी इस कंपनी का नाम आया था और इस कॉन्ट्रैक्ट को हथियाने के लिए डेलारू पे आरोप लगे थे कि दिल्ली के एक बड़े उद्योगपति को टोटल टेंडर का 15% कमीशन के रूप में ये कंपनी देती हुई पाई गई थी। तो इसका मतलब ये है क्या, इसका मतलब क्या ये समझा जाए कि वो जो 15% का कमीशन ये कंपनी दे रही थी वो भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के घर पहुंच चुका है, जिसकी वजह से आज भी यह कंपनी केंद्र की सरकार की माननीय मोदी जी की नए नोटों की छपाई में पार्टनर बनी हुई है। मोटा-मोटा कहने का यह है मतलब कि जो दावे थे वो झूठ साबित हो चुके हैं और सीधा-सीधा समझ में आ रहा है कि ये सब कुछ काले धन के रंग को बदलने की कवायद है, उसको सफेद करने की कवायद है। और सफेद किसका हो रहा है? भारतीय जनता पार्टी के अमीर दोस्तों का, भारतीय जनता पार्टी के अमीर औद्योगिक, अ, लो-, साथियों का, जिनके मा-, जिनके साथ माननीय मोदी जी के लेन देन के रिश्ते हैं। और अब तो लोग मजाक में ये भी कहते हैं कि पिछले 30 दिनों में जिस हिसाब से भाजपा के नेताओं के पास नई करेंसी मिल रही है, जिस मात्रा में मिल रही है, बिग बाजार के बाद अगला कैश काउंटर अब भारतीय जनता पार्टी के ऑफिसों में न खुलने लगे। बहुत दुख है माननीय जेटली साहब, बचपन में हमें माता-पिता कहकर सुनाते थे कि झूठ बोलना पाप है, नदी किनारे सांप है। आपको 10 बार सोचना चाहिए, आप एक जिम्मेदार संवैधानिक पद पर हैं, अपने तथ्यों को जांचे बिना इस प्रकार के ट्वीट्स करना आपको शोभा नहीं देता। अभी भी आपको इस पूरे प्रकरण से साफ सुथरा निकलकर बाहर आना है, ये जिम्मेदारी आपके कंधों पे है। देश आपकी ओर टकटकी लगाए देख रहा है कि ये जो सवाल आपके सामने खड़े किए गए हैं उन सवालों के जवाब आप दें।
Thank you.
ये हैं।